हरिओम राम राम। आप सभी भाई बहनों का हमारे YouTube चैनल में प्यार भरा स्वागत करता हूँ और आज की वीडियो में आपको हरितकी यानी हरड़ के बारे में परिचय करूँगा, औषधि प्रयोग आप लोगों को बताऊँगा। इसका वैज्ञानिक नाम है टर्मिनेलिया चेब्यूला और इसको अंग्रेजी में ब्लैक मायरो बलान के नाम से जानते हैं और यह भारतवर्ष के सभी जंगली प्रांतों में आसानी के साथ मिलता है। इसको संस्कृत में अभ्या, हिंदी में हरड़, हर्रे, हड़ इसके नाम से छत्तीसगढ़ी में हर्रा और असमिया भाषा जो है हिली, हिलिका नाम से जानते हैं। ऐसे तो अनेक भाषा में अनेक नाम हैं और चलते हैं हम इसकी कुछ प्रजातियां आपको इसकी कहते हैं कि इसकी सात प्रजातियां होती है, जैसे विजया, रोहिणी, पूतना, अमृता, अभ्या, जीवंती और चेतकी। और इसकी पहचान करने की कई प्रकार की तरीका शास्त्र में बताया गया है। जैसे ये जो श्रेष्ठ हरड़ होती है उसकी पहचान बताया गया है। यह गोल होती है, भारी होती, जल में डूबने वाली, रक्तवर्ण की होती, तोड़ने में गुड़ के समान टूटने वाली, कसाय स्वाद में कसाय ज़्यादा होती है और मोटी छाल होती है और पककर वह आसानी के साथ लगभग इसका वजन होता है 25 ग्राम के आसपास। इसको सबसे श्रेष्ठ मानी गई है। और जो हरड़ कीड़ों से खाई गई हो, आग से जली हुई हो, पानी कीचड़ में पड़ी हुई हो, भूमि में पड़ी पड़ी टूट फूट गई हो, ऐसे को औषधि प्रयोग में सेवन नहीं करना चाहिए। और जो व्यक्ति हरड़ का सेवन कर रहा है वह इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो अधिक थका हुआ हो, कमज़ोर हुआ हो और शरीर का एकदम हो गया लंघन किया हो, पीत अधिक गर बढ़ गया हो शरीर में, गर्भवती जो माताएं हैं और जिसको रक्त की कमी है, हरड़ का सेवन नहीं करना चाहिए। और जैसे अधिक मैथुन करने वाला, शराब पीने वाला, विष का पान करने वाला, कमज़ोर शरीर वाला, गर्मी से पीड़ित है, ऐसे व्यक्ति को इन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। और जिसको मुख में सूजन आ गया हो और हाँ न जो बुखार ज़्यादा हो गया हो, गर्भवती माता है, उनको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। चलते हूँ मैं इसकी कुछ औषधियाँ जड़ी बूटी आप लोगों को बताता हूँ। आप ये पाचन क्रिया नहीं हो रहा है तो इस हरड़ की चूर्ण को बराबर मिश्री मिला करके सुबह शाम भोजन के बाद खाने से, या भोजन कर रहे हो तो पाँच कांवल भोजन करो, उसके बाद इसका चूर्ण खाओ, फिर पाँच कांवल, इस तरह से अगर आप खाते हो तो शरीर में जो पाचन क्रिया नहीं होता उस पाचन क्रिया को यह हरड़ ठीक करता है।
और इसकी एक और प्रयोग विधि है, जैसे पीलिया बीमारी में लोहा भस्म, हरड़, हल्दी, इनको समान मात्रा में मिला लीजिए, लेकिन हल्दी गर्म प्रकृति की होती है, इसका आपको सावधान रखो। इसको घी या शहद के साथ सेवन करने से या तो गुड़ के साथ खाने से दिन में चार पांच बार कमला जैसे पीलिया रोगों में अत्यंत लाभकारी है। और इसको जिसको हाथी पांव हो गए हो, हाथी पांव के रोगी इस हरड़ को एरंड के तेल में पका करके छः दिनों तक के पीने से हाथी पांव जैसे रोगों में अत्यंत लाभकारी होता है। और जो उस घाव को सड़ गड़ गया हो उसको धोने के लिए, स्वस्थ लाभ के लिए हरड़ का काढ़ा बना करके घाव को धोने से घाव अति शीघ्र भरता है। और इसकी कुछ औषधियाँ प्रयोग और है, जैसे श्वास के रोगी है, अगर जिसके फेफड़ा में कफ जम गया हो तो हरड़ का चूर्ण और उसको हर रोज़ दो दो ग्राम की मात्रा खाने से कैसा भी आपका श्वास रोग है उसमें आप लाभ प्राप्त कर सकते हो। जिसको बवासीर हो गया हो तो मेडिकल स्टोर में अभयारिष्ट नाम की औषधि मिलती है, उसको पीने से भी यह ख़त्म कर देता है। और हरड़ को पीस करके जिस जगह पर मस्सा है, चाहे बादी हो या खूनी हो, उस जगह पर लगाने से बवासीर को जड़ सहित ख़त्म करता है। यह अनुभूत परीक्षित है। और इसके प्रयोग है नांगर मोथा, हरड़, नीम की छाल और पटोल पत्र, मुलेठी का क्वाथ बना करके गुनगुना करके पिलाने से छोटे बच्चे हैं उनके बुखार तुरंत उतर जाता है। और कैसे भी आपका शरीर में सूजन हो गया हो, हरड़, सौंठ और हल्दी को समान मात्रा लेकर के क्वाथ बना करके सुबह शाम पीने से कैसा भी आपकी बुखार हो गया हो, सूजन हो गया शरीर में, उसमें अत्यंत लाभकारी सिद्ध हुआ है। और इसको रात को एक कल्प बता रहा हूँ, रात को एक हरड़ को, सूखा हरड़ को डोब दीजिए पानी में, ताज़ा पानी में, और उसको ढक दीजिए और सुबह दातुन करके उसको अगर आप खाते हो तो दिन में तीन चार बार पतला दस्त होगा, कुछ ही दिनों, पाँच छः दिन में ऐसा होगा, उसके बाद डरना नहीं चाहिए। तो शरीर के धीरे धीरे कायाकल्प होता है, रक्त की शुद्धि होता है और शरीर में ओज, कांति, नेत्रों की ज्योति बढ़ना और पेट में जितनी भी खराबी है उस खराबी को नष्ट करता है। यह सैकड़ों बार का आजमाया हुआ शर्तिया प्रयोग है, इसको आप प्रयोग करके लाभ ले सकते हो। यह कायाकल्प रसायन है जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तो इसका प्रयोग करके मेरे भाई बहन लाभ ले सकते हो। सर दर्द में इसके बीज को पीस करके माथे में लगाने से सर का दर्द को यह हरड़ पूर्ण रूप से आराम पहुंचाता है। एक वीडियो के साथ फिर हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए आप सभी भाई बहनों को हरि ओम नमस्कार, प्रणाम।